सर से जानना चाहती हूँ कि यदि सर की सरकार बनती है तो जो क्रिश्चियन भाई हैं हमारे, क्या उनको ये विश्वास दिला सकते हैं कि उनके चर्च तोड़े नहीं जाएंगे,
ऐसा तो कभी हुआ नहीं, कभी सुना नहीं हमने,
जलाए नहीं जाएंगे? सर
ये जो चर्च को तोड़ते फोड़ते हैं ना, सोचते हैं कि इससे मसीह लोगों की प्रार्थना रुक जाएगी। तो आज उन लोगों के लिए एक वचन हम बता रहे हैं। यीशु मसीह ने बोला, मेरे भाई कि तुम परमेश्वर के मंदिर हो, परमेश्वर का आत्मा तुझ में वास करता है। मेरे भाइयों, हम लोग खुद चलते फिरते परमेश्वर की चर्च हैं। तुम्हारे ईंट तोड़ने से अगर सोचो कि प्रार्थना रुक जाएगी तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, क्योंकि हमारे परमेश्वर का वास ईंट पत्थर जैसे निर्जीव वस्तुओं के ना तो उसके अंदर है और ना ही उसके नीचे है। हमारा यीशु मसीह जीवित है और वो जीवितों में वास करता है।
ऐसा न सुना है, न कभी हमने जाना है।
नहीं, वो एक आश्वासन चाहते हैं, उन, शायद उनके मन में ये डर है।
उनकी सेफ्टी का आश्वासन चाहते हैं सर।
मैं, मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। एक तो ऐसा मैंने कहीं सुना नहीं है।
भाई बहनों, इतनी तपती हुई गर्मी में आपके लिए वीडियो बना रहा हूं, और वो भी क्यों? आपको जागरूक करने के लिए। मेरे मसीह बहनों, जैसा कि अभी एक भाई भी इस बात को बता रहा था कि हम परमेश्वर के मंदिर है, ये बात आप भी जानते हैं। कई वीडियो में हम आप लोगों को इस बात को बता चुके हैं कि हम परमेश्वर के मंदिर है और चलता फिरता मंदिर है और परमेश्वर के राजदूत हैं और परमेश्वर के चलता फिरता पत्री हैं। जी हाँ मेरे मसीह भाई बहनों, यदि आपको कोई परमेश्वर की आराधना से, दुआ करने से रोकता है, टोकता है या नुकसान पहुंचाता है, तो आपको नहीं परमेश्वर को ठेस पहुंचाता है। और पहली बात, अगर यदि कोई इस समय 2024 में फिर से प्रधानमंत्री हमारे देश के जो अवेलेबल प्रधानमंत्री इस वक्त मौजूदा प्रधानमंत्री हैं, अगर उनसे ये सवाल कीजिए क्या अगले बार आप फिर बनकर आते हैं तो हमारे चर्च में या हमें जहां प्रार्थना किया जाता है झूठा धर्म परिवर्तन का आरोप लगाकर जेल में बंद कर दिया जाता है और मी-, गोदी मिडिया जो है खूब प्रचार करता है कि देखो देखो ईसाई लोग धर्म परिवर्तन किया, देखो देखो ईसाई लोग ने लालच दिया। अरे मेरे पास तो खुद खाने तक का पैसा नहीं है, वो ईसाई लोग कहां से पैसा देगा? यहाँ तो सरकार खुद रोजी रोजगार रोटी फोटी सब बंद कर रखे हुए हैं, फ्री में तो राशन बांट रहा है वो खुद। मेरे मसीह भाई बहनों, मैं आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि यह सवाल उन प्रधानमंत्री लोगों से कीजिए, उन नेताओं से कीजिए और कहिए कि हम मेरे चर्च, मेरा खुदा का उपासना करना मुझे ना रोके, ना बंद करे। मेरे मसीह भाई बहनों, पूरी वीडियो सुनिएगा। आज मैं आपको एक बात और बताता हूं। इज़राइल में इज़राइलियों को फिरौन ने उस परमेश्वर का खुदा का उपासना करना बंद करवा दिया था कि नहीं करोगे तो उसके बाद मूसा को परमेश्वर ने भेजा कि जाओ वहां पे मेरे लोगों को सता रहे, वहां पे उनको छुड़ाओ इज़राइलियों को, क्योंकि वो लोग उपासना करना चाहते हैं, वो लोग मेरे लिए मुझसे प्रार्थना करते हैं ना चाहते हैं, लेकिन वहां पे प्रार्थना करने भी नहीं दिया जा रहा है। इस वही प्रकार मेरे मसीह बहनों, उसी तरीका से आज इंडिया में भी हर एक जगह पर, पाकिस्तान हो, इंडिया हो, जापान हो, फ्रेंच फ्रांस हो, या कहीं भी क्यों ना हो, ईसाइयों लोगों पे वो काम जरूर हो रहा है, ईसाइयों लोगों पे अत्याचार जरूर हो रहा है। मेरे मसीह भाई बहनों, आपके नज़दीकी, आपके घर पर कोई भी वोट मांगने आता है तो उनसे यह सवाल कीजिए, क्या आप जीत जाते हैं तो ईसाइयों भाई पर आप या ईसाइयों पर झूठा आरोप तो नहीं लगाएंगे धर्म परिवर्तन का, बिना सबूत के, बिना जांच के उस पर आप धर्म परिवर्तन का आरोप तो नहीं लगाएं? यह सवाल आप बोलिए। हमारे चर्च को तोड़े नहीं जाएंगे, हमारे पास्टर को जेल में बंद नहीं किए जाएंगे, ये सवाल करिए तभी। और सुनिए, सबसे पहला और मैं बात बताना चाहता हूं आप लोगों को, वोट देना जरूर जाएं, क्योंकि आपका एक वोट बहुत ही कीमती है। और सोच समझ के सरकार को चुनें, क्योंकि आप खुद सरकार को बदल सकते हैं। परमेश्वर आपको आशीष दे। गॉड ब्लेस you. खुदा आप सबको आशीष दे। आमीन।
ये जो चर्च को तोड़ते फोड़ते हैं ना, सोचते हैं कि इससे मसीह लोगों की प्रार्थना रुक जाएगी। तो आज उन लोगों के लिए एक वचन हम बता रहे हैं। यीशु मसीह ने बोला, मेरे भाई, कि तुम परमेश्वर के मंदिर हो, परमेश्वर का आत्मा तुझ में वास करता है। मेरे भाइयों, हम लोग खुद चलते फिरते परमेश्वर की चर्च हैं। तुम्हारे ईंट तोड़ने से अगर सोचो कि प्रार्थना रुक जाएगी तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, क्योंकि हमारे परमेश्वर का वास ईंट पत्थर जैसे निर्जीव वस्तुओं के ना तो उसके अंदर है और ना ही उसके नीचे है। हमारा यीशु मसीह जीवित है और वो जीवितों में वास करता है।